हेलो फ्रेंड्स संद्राइज क्लासेस में आपका स्वागत है फिर से पुना मैट्रिक बोर्ड एक्जाम 2023 के लिए लेके आ गया धमा का साइन्स टेस्ट स्रीज आप इस टेस्ट को लगाईए और अपना तयारी को जाचिए क्योंकि ये टेस्ट स्रीज जो है ये आपके मैट्रिक बोर्ड एक्जाम से सम्बंदित है और मैं इस चैनल पे करीब 15 से 16 टेस्ट कराऊंगा ठीक है और ओ टेस्ट आपको लगा के ही एक्जाम देने जाना है आपके लिए सबसे बेस्ट हो जाएगा और एक बार टेस्ट को लगा के देखे और जब मैं इसका पुना एनलाइसिस लेके आऊंगा तो हर कोस्चन में चार अप्शन दिये हैं चार अप्शन के बारे में मैं डीटेल्स एनलाइसिस कराऊंगा तो आएए शुरू करते हैं टेस्ट स्रीज नमबर सेकेंड क्योंकि पहले मैं एक के टेस्ट डाल चुका हूं जिसमें कुछ लिखावट जो है ना उडिप दिखाई दे रही है लेकिन मैंने सारा कोस्चन को पढ़के बताया है और उसका एनलाइसिस कराएं पहले एनलाइस और अपनी तयारी अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और अपने सातियों में सेयर करना चलिए कोस्चन नमबर सुरू करते हैं कोस्चन नमबर वन स्टार्ट क्या है तो नेत्र में परवेश करने वाली परकास किरणों का अधिकांस अपवर् पर अभिनेत्री के अंतर प्रिष्ट पर कौर्निया के बाहरी प्रिष्ट पर और इन में से कोई निया अगला कोस्चन है क्यों नमबर सेकेंड निमलिखित में से कौन सा उत्तल दर्पन का आवर्धन रिनात्मक है एक नमबर में है एनमबर में क्या है तो अगला कोसेन क्या है कि निम्ली खित में से कौन सा बुजा हुआ हुज़ा हुआ यहां पता है और बिल्कुल असान तरीके से पता है मैंने बताया है कि बुजा हुआ चुना से बिना बुजा बुजा हुए चुना से बुजा हुए चुना का भी निर्माड करने के लिए आप इस वीडियो के लिंक में इस वीडियो का आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं ठैक है तो महां से भी आपका एक नमबर पका हो जाएगा Cow इंट्र अप्ट्र इस्पंदेर ऊप के सामने हैं बैरो मेंटर मेननेमीटर और है इन से कोई नहीं है अगला कोशन है इस्तिरियों में लिंग ने लिंग गूर्ण सुत्र का उप्योग होता है तो आप बताईएगा एक्स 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 वाई ठेक है या मतलब कौन सा होगा आप अप्शन के अंसर बताईएगा ठेक है कोशन नम्बर 6 से निमलिखित में से कौन सा पदार थे लेंज बनाने के लिए परिप्त किया नहीं किया जाता है क्या किया है नहीं किया तो आप कोशन को बारीकी से पढ़िएगा ऐसे कोशन बहुत खतरना कोशन हो जाते हैं जल कांच प्लास्टिक मिटी आवतल लेंज का को बना लिजिए तो यह आपका रहा कुस्टन ठीक है तो यहां तक आप फिर से टेस्ट में कुस्टन नम्बर 8 है परकास के परावर्तन के कितने नियम होते हैं आपको तो यह कुस्टन लॉली पॉप है और बहुत प्यारा सा कुस्टन है लेकिन एक्जाम में पूछा जाने कुस्टन नम्बर 9 है सौर कुकर के लिए कौन सा दर्पन सरवाधी कुपयोगत होता है तो चिपको अंदोलन का मुख्य उदेश से क्या है तो मिट्टी को बिक्षो को जल को और बिजली को मतलब किसका संरक्षित करना खड़िया करा साइनिक सुत्र क्या होता है एंजी सीयो थ्री सीयो और सीयो थ्री के होल ट्वाइस इस तरह का कुछ अप्सन दिया हुआ है इसको देख लिजिएगा ठीक है किसी भी अमलिये बिलियन का पी एच मान होता है साथ के बराबर साथ से अधिक साथ से कम और कोई लिए एक बात बताना चाहूंगा दोस्त कि जब भी आप टेस्ट को देने के लिए क्योंकि आपको सही करना है और आपके मुमी पापा का सपना पूरा करना है तो पूरा करना है तो उसके लिए आज महनत करना है कि नहीं है मैं ए वीडियो रात में सुट कर रहा हूं करीब 2 बज़े रात में सुट कर रहा हूं और वीडियो आप लोग के सामने जाएगा ठीक है तो कम से कम आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेर भी अगम. अगला कौस्चन है किसी भी अमलिय बिलियन का पीएच मान होता है साथ के बराबर साथ से अदिक साथ से कम इमें से कोई नहीं पराग कोश्म में होता है पंखोडी बिजानू अंडप पराग करण क्या होता है आप अप्षन के अंसार बताईएगा क्योंकि ये टेस्ट का ही नाम है जाचे अपनी तयारी तो मैं तो एंसर ये भी बताऊंगा नहीं एंसर बताऊंगा जब इसका अनलाइसिस लेके आऊंगा आप टेस्ट को लगा चुके होंगे तब एंसर आएगा क्योंकि आप कितना सही किये हो इसको बताने की ठेक है अगला कोश्चन है अगला कोश्चन है एन ए ओ एच है अमल छार लवण इन में से कोई नहीं मानव मस्तिस्क का आउसत भार कितना होता है देड़ केजी दो केजी एक केजी चार सो ग्राम इन में से कोई नहीं ठीक है तो यह सारा अप्शन आपके लिए है अगला कोश्चन नमबर सोले है बाइमंडल में सी ओ टू गैस की मातरा कितनी होती है तो आपको अप्शन यहां पे चार अप्शन दिखाए दे रहे हैं कितनी होती है इसका एंसर कमेंट बॉक्स में बताना है जिसका कमेंट सबसे पहले आएगा मैं समझ जाओंगा कि उनकी तयारी में चार चांद लगी है और उनको और ज्यादा तयारी करनी की जरूरत है क्योंकि आगे निकलना है तो निकलना तो है ही है कि न अगला कुश्च हो सो नमबर थाता है आपको यहां पे अपसन दिखाए रहा है कि लोहा है कोंपर है zis work ट का जूल परती MPR इन में से कोई नहीं लोहे की परमाणू संख्या क्या कुस्टन नबर 22 है तो लोहे की परमाणू संख्या कितनी उती है 23,26,25,24 आपको अंसर टीक करना है अवतल दरपन की फोकस दूरी होती है रेंदातमक थनातमक ठेक है रेंदातमक अंधनातमक दोनों सुने निम्लिकित में से कौन सा उपधातु हैं तो आपके सामने ये चारो अप्शन हैं कौपर नीकल एंटी मनी और पौधे में स्वसन होता है जड़ द्वारा पतियो द्वारा और तने इन में से सभी तो आप अप्शन को टीकर लीजिएगा ठीक है जो भी अंसर होगा उसको कमें सब्सक्राइब कीजिएगा और चैनल को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए ठीक है फिर कुस्टन नमबर 26 तलाब का जल कम गहरा दिखाई देने का क्या कारण है प्रावर्तन विवर्तन अपवर्तन अर्धुरुण तो बताइएगा आप यह जो आप्टिक्स चैप्टर प बढ़ाई हुई है कि परकास के अपवर्तन और प्रावर्तन घिक है उसमें एस चीजें बताहि गई है कि कब यह परकास में पानी जमीन है में रुपर उठी देकाई देती है कोई सिक्क्राइब होता है तो पानी में उठा हुआ दिखाई देता है इस तरह का चीजे आपको समझना है ठीक है अगला कोश्चन है 27 नंबर परकास अपवर्थन के कितने नियम है पहले कोश्चन पूछा हुआ कि परकास के प्रावर्थन के कितने नियम होते हैं ठीक है तो परकास के से पुना एक बर पढ़ देता हूं 26 क्या कर रहा है कि तलाब क्या कर रहा है जी कॉमरे कि रहा है तो इस को भी आपको बताना है अगला को स्टेश्य निमलेखित में से पीएच का कौन सा मान छारव बिलियन का मान देता है यानि इसका स्पर्स्ट को कहूं तो आप सीधे सीयाद रखेगा कि छारी बिलियन का पीएच मान कितना होता है बस दो, साथ, छो, तेरा, ठीक है, निम्न में से कौन सा आइनिक क्योंगिक है, CH4, CO2, CL2 और NH3, आप बताईएगा कि आपका कितना सही हुआ, तीस कोस्चन में, और तीस कोस्चन में, अगर आपका कोस्चन 25, 26, 28, 30, यानि कहें तो overall, 20 से उपर अगर आपका आता है, तो आपकी तेयारी लाजबाब है, और आपको और ज्यादा तेयारी करने की जरुरत है, क्योंकि आपके कुछ आगे निकल जुके, निकले हैं, तो और आगे निकलना है, ताकि अपने स्कूल का नाम रोशन करना है, अपने ममी पापा का नाम रोशन करना है, और अपने इलाके में जंडा लहरा नहीं तो आज के लिए बस इतना ही मिलेंगे फिर नेक्स डे आप लोग को तीशु कोश्चन का एनलाइसिस लेके यानी इसका नाम है सुपर थर्टी स्रीज जाचे अपनी तयारी बेस्ट अप लक थैंक यू सो मच बाई बाई टेक क्यार सुब्रादी जै किता